अगर आपके पास भी e shram card है तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरकार की तरफ से जबरदस्त घोषणा की गई है, जिसके अंतर्गत अब हर महीने लाभार्थियों को तीन हजार रुपये दिए जाएंगे। जी हाँ, वैसे तो e shram card से लाभार्थियों को कई प्रकार के लाभ दिए जा रहे हैं, लेकिन सभी व्यक्ति उन फायदों के बारे में नहीं जानता है कि e shram card से क्या-क्या लाभ लिए जा सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने जा रहे हैं कि अगर आपके पास e shram card है तो आप अपने e shram card के जरिए तीन हजार रुपये हर महीने कैसे ले सकते हैं, उसकी तमाम जानकारी आपको दी जाएगी। दोस्तों, हमने यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट भी लगाया हुआ है। एक स्क्रीनशॉट आप यहाँ पर देख सकते हैं, तीन हजार रुपये डीबीटी के माध्यम से बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए गए हैं। तो यह लाभ महिला हो या फिर पुरुष हो, दोनों ही ले सकते हैं। किस प्रकार से यह लाभ ले जाएगा उसके बारे में तमाम जानकारी दी जाएगी। बस आपको एक छोटा सा कार्य करना होगा, जिसके अंतर्गत आपको हर महीने तीन हजार रुपये मिलना शुरू हो जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं और किन व्यक्तियों को यह लाभ दिया जाएगा उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, अगर आपके पास भी e shram card है तो हर महीने आपके बैंक अकाउंट में तीन हजार रुपये आना शुरू हो जाएंगे। हालांकि लाभार्थियों को यह लाभ प्राप्त करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी करने होंगे। देखिए, वैसे तो सरकार की तरफ से e shram card के अंतर्गत कई बड़े लाभ दिए जा रहे हैं। e shram card धारकों को लाखों रुपए में लाभ दिया जा रहा है। जो व्यक्ति असंगठित क्षेत्र में रहते हैं उनके लिए e shram card एक वरदान है। जी हाँ, एक वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इसमें लाभार्थी जो असंगठित क्षेत्र में रहते हैं, जो अपना स्वयं का कार्य करना चाहते हैं, चाहे वह बड़ा कार्य हो या फिर छोटा कार्य हो, दोस्तों उसके लिए सरकार से वह पैसा ले सकते हैं, वह भी जीरो ब्याज पर, जीरो प्रतिशत ब्याज पर आपको पैसा मिलेगा। इसमें आप अपने कारोबार को अच्छा खासा खड़ा कर सकते हैं, अच्छे खासे कारोबार को आप चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों, हर व्यक्ति इसके लिए इच्छुक नहीं है। e shram card के अंतर्गत वह लाभ नहीं ले रहे हैं, जबकि सरकार हर प्रकार का लाभ e shram card से दे रही है। अब तीन हजार रुपये किस प्रकार से लाभार्थियों के बैंक अकाउंट में आएंगे, चलिए उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। बस आपसे हमारा निवेदन है कि आप हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले बात करते हैं पात्रता की, कि कौन इसमें आवेदन कर सकता है, कौन इसका लाभ ले सकता है। देखिए, सबसे पहले तो e shram card धारक जो है भारत का नागरिक होना चाहिए। साथ ही असंगठित कामगार जैसे फेरी वाले, कृषि संबंधी काम, निर्माण स्थल पर काम करने वाले मजदूर, चमड़ा उद्योग में काम करने वाले, साथ ही हथ हथकरघा में काम करने वाले, मिड डे मील, रिक्शा चालक, ऑटो चालक, कूड़ा बीनने वाले, बढ़ई, मछुआरे आदि के रूप में काम करने वाले कामगार तीन हजार रुपये हर महीना प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके पास e shram card है तो आप और भी लाभ सकते हैं, यानी कि लाखों रुपए में आप अपने e shram card से रुपए ले सकते हैं सरकार से, वह भी जीरो प्रतिशत ब्याज पर। लेकिन सभी लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं। दोस्तों, अगर आप कहेंगे, कमेंट करेंगे तो e shram card से क्या क्या लाभ आपको मिल रहे हैं उसके बारे में आपको तमाम जानकारी दी जाएगी। लाखों रुपए आपको किस प्रकार से e shram card से मिलेंगे उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देंगे। हालांकि इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करनी होगी और इस वीडियो के नीचे जाकर कमेंट बॉक्स में जाकर आपको कमेंट भी करना होगा कि आप किस जिले से हैं या फिर किस राज्य से निवेश निवास करते हैं। तो इसमें 18 से 40 वर्ष की आयु होनी चाहिए और मासिक आय यानी कि हर महीने की आय आपकी पंद्रह हज़ार रुपये से कम होनी चाहिए। अगर पंद्रह हज़ार रुपये से अधिक आप कमाते हैं तब भी आप इसमें तीन हज़ार रुपये हर महीने नहीं ले पाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि सरकारी वित्तीय पोषित यानी कि जो ई पी एफ ओ या फिर वह टैक्स भरता है, एन पी एस पेंशन लाभार्थी हैं, तो वह इसका लाभ नहीं ले पाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के अंतर्गत लाभार्थियों को तीन हजार रुपये पेंशन दी जा रही है। हालांकि लाभार्थियों को पचपन रुपये से लेकर दो सौ रुपये तक इसमें जमा करने होते हैं। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि जितना पैसा आप जमा करेंगे उतना ही सरकार करेगी। मान लीजिए कि आप पचपन रुपये अपनी तरफ से जमा करते हैं तो सरकार भी दोस्तों आपके अकाउंट में पचपन रुपये ही जमा करेगी। यानी कि इस प्रकार से आपके अकाउंट में एक सौ दस रुपये हर महीने जाएंगे। जो पैसा आप जमा करेंगे वही सरकार करेगी। मान लीजिए कि अगर आप दो सौ रुपये हर महीने जमा करते हैं तो सरकार भी आपके अकाउंट में दो सौ रुपये जमा करेगी। तो इस प्रकार से हर महीने आपके बैंक अकाउंट में चार सौ रुपये हर महीने जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब इसमें लाभ किस प्रकार से मिलेगा वह आप यहां पर जान लीजिए। देखिए, जब लाभार्थी की आयु साठ वर्ष की हो जाती है उसके बाद लाभार्थी को तीन हजार रुपये पेंशन मिलना शुरू हो जाती है, मासिक पेंशन दी जाती है। लाभार्थी की मृत्यु पर अगर लाभार्थी की मृत्यु हो जाती है तो उनके पति या फिर पत्नी को पचास प्रतिशत मासिक पेंशन दी जाती है। दोस्तों, यदि पति और पत्नी दोनों की ही मृत्यु हो जाती है तो इसमें ऐसे में छह हजार रुपये नियुक्त रूप से मासिक पेंशन प्राप्त होंगे। अब दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आई होप आपको जानकारी चलेगी होगी। अगर आप भी e shram card धारक हैं तो आप यह लाभ ले सकते हैं। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दे जाएंगे। बस आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।